नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे खरपतवार नाशक के बारे में। आज की वीडियो में आपको बताएंगे Non Selective Herbicide के बारे में, यानी कि उन खरपतवार नाशक के बारे में जो जितने भी खरपतवार है, चाहे वो संकरी पत्ती वाले हो चाहे वो चौड़ी पत्ती वाले हो, उनका नियंत्रण करता है, उनको ख़त्म कर देता है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, अगर बात की जाए खरपतवार की, तो हमारी फसलों के साथ साथ कुछ अनावश्यक घास फूस उग जाते हैं, उन्हें हम खरपतवार कहते हैं। ये खरपतवार हमारे खेत की बाउंड्री के ऊपर भी उग जाते हैं और जो हमारे पानी देने का नाला होता है खेत के अंदर, उसके चारों तरफ उग जाते हैं। उससे क्या होता है कि जो खरपतवार के बीज होते हैं वो पानी के साथ हमारे खेत के अंदर आ जाते हैं, हमारी फसल के अंदर आ जाते हैं और वहाँ पर भी खरपतवार हो जाते हैं। साथ ही साथ जो हमारे खेत की बाउंड्री के ऊपर खरपतवार हैं, उनके बीज हवा द्वारा हमारे खेत के अंदर आ जाते हैं और हमारे खेत के अंदर खरपतवार हो जाते हैं। इसलिए समय रहते इस प्रकार का जो खरपतवार है उनका नियंत्रण करना आवश्यक है। साथ ही साथ कुछ ऐसे कीट होते हैं जो खरपतवार के ऊपर रहते हैं और हमारे खेत के अंदर आ जाते हैं और हमारी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। किसान साथियों, इसलिए जो हमारे खेत के नाले के ऊपर है या फिर हमारे खेत के अंदर कुछ जगह जो खाली है वहाँ पर, या हमारे खेत की बाउंड्री के चारों तरफ जितने भी खरपतवार है, है उनका समय रहते नियंत्रण करना आवश्यक है। आज के वीडियो में आपको एक ऐसी विधि बताएंगे जिसे अपनाकर आप इन इन प्रकार के जो खरपतवार हैं उनको मात्र एक से दो घंटे के अंदर ख़त्म कर पाओगे। किसान साथियों, अगर बात की जाए इस प्रकार इस प्रकार के खरपतवार नियंत्रण के लिए, तो हमने बहुत सी वीडियो बनाई है। आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा कि आप अपने खेत से खरपतवार किस तरह हटा सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसे कॉन्बिनेशन के बारे में जिसे अपनाकर आप अपने खेत से जो खरपतवार है उसको मात्र दो घंटे के अंदर अंदर समाप्त कर पाओगे। किसान साथियों, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको प्रयोग करना है राउंडअप, जिसके अंदर ग्लाइफोसेट इकतालीस परसेंट एस एल टेक्निकल होता है। ये खरपतवार नाशक होती है नॉन सेलेक्टिव। नॉन सेलेक्टिव का मतलब होता है ये आपकी फसल में और जो आपके खरपतवार है उसके अंदर कोई भी पहचान नहीं कर पाती। आपने जहां पर भी इसको स्प्रे कर दिया ये उसको नष्ट कर देती है। इसलिए आप इस प्रकार के खरपतवार नाशक को कभी भी किसी भी फसल के अंदर, किसी भी सब्जी के अंदर प्रयोग नहीं करें। किसान साथियों, अगर बात की जाए तो कुछ हमारे किसान साथी जो बागवानी करते हैं उनके प्रश्न आए थे कि सर हमारे जो बाग है उसके बीच में जो जगह होती है उसके अंदर खरपतवार बहुत ज़्यादा हो गए हैं, उसका नियंत्रण कैसे करें। तो आज की वीडियो में हम जो भी विधि आपको बताएंगे आप वो विधि आपके बाग जो आपका बाग है वहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन आपको सावधानी ये रखनी है कि जो आपका जितने भी बागवानी के अंदर जो भी आपका पौधा है, जब भी आप स्प्रे, इस स्प्रे का प्रयोग करें तो आप अपने जो पौधा है उससे कम से कम तीन फीट दूरी पर इस स्प्रे का प्रयोग करें। अगर आपने पौधे के नज़दीक इस स्प्रे का प्रयोग कर लिया तो वो आपका पौधा मर जाएगा। किसान साथियों, उसके लिए सबसे पहले आपको लेना है राउंडअप। इसके अंदर हमने बता दिया ग्लाइफोसेट इकतालीस percent S L, S L मतलब सलरी लिक्विड इसके अंदर टेक्निकल होता है। उसके बाद आपको लेना है पैराक्वेट। ये ग्रामोसोन के नाम से ज़्यादा फेमस है, मेरे पास फ़िलहाल निशान कंपनी का पैरानेक्स के नाम से आता है। आपको ये लेना है और उसके बाद आपको लेना है यूरिया। किसान साथियों, अगर बात की जाए इसके कॉम्बिनेशन आपको किस प्रकार करना है, इसका कॉम्बिनेशन करने के लिए आपको सबसे पहले 250 एम एल प्रति 15 लीटर टैंक के हिसाब से आपको राउंडअप का प्रयोग करना है और उसके अंदर आपको 100 एम एल ग्रामोसोन का प्रयोग करना है और उसके बाद आपको उसी टैंक के अंदर लगभग 500 ग्राम जो है यूरिया डाल देनी है। अगर आप इस कॉम्बिनेशन को आप आपके जितने भी खाली पड़े मैदान हैं या फिर अगर आपके खे, खेत के चारों तरफ जो बाउंड्री के ऊपर खरपतवार हो जाते हैं या फिर आपके खेत के नाले के ऊपर जो खरपतवार हो जाते हैं या फिर आपके घर के आसपास जो खरपतवार हो जाते हैं, यानी कि उस जगह आप प्रयोग कर सकते हैं जहां पर आपको खरपतवार का संपूर्ण विनाश करना है। यानी कि आप इसे अपनी फसल के अंदर, अपनी सब्जियों के अंदर प्रयोग नहीं करें, वहाँ पर आप इसका स्प्रे कर दीजिए। किसान साथियों, मात्र दो घंटे में जो आपका खरपतवार है वो वहाँ से गायब हो जाएगा। क्योंकि अगर ग्लाइफोसेट की बात की जाए तो ग्लाइफोसेट एक सिस्टमेटिक हर्बिसाइड है, ये पौधे के अंदर फैलता है, उसके बाद काम करता है। जब भी ये काम करता है तो इसके एक हफ्ता से दस दिन तक ये इसकी प्रोसेस होती है, उसके बाद जो पौधा है वो ख़त्म होना शुरू होता है। लेकिन अगर बात की जाए ग्रामोसोन की, तो ग्रामोसोन एक कॉन्टैक्ट बेस्ड हर्बिसाइड है और वो जहाँ पर भी आप इसका स्प्रे करोगे वहाँ पर कॉन्टैक्ट होने के पश्चात वो तुरंत प्रभाव से अपना काम शुरू कर देता है। और अगर यूरिया की बात की जाए तो अगर आप यूरिया का किसी भी स्प्रे के अंदर ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो जो हमारे पौधे हैं वो जल जाते हैं यूरिया की अधिकता के कारण। इसलिए अगर आप इन तीनों चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन बनाकर स्प्रे करोगे तो दो घंटे के अंदर अंदर जो आपका खरपतवार है वो पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। किसान साथियों, इसलिए आपके खाली पड़े मैदान में खेत के चारों ओर या फिर जो आपकी पानी देने की मेड है वहाँ पर आप इस प्रकार का स्प्रे कर सकते हैं और खरपतवार का नियंत्रण कर सकते हैं। किसान साथियों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।